प्राइस से बचने के लिए आज में अच्छुरूम में जो है कि अम लोगे साथ अजीट पूनर पूनर अफ नियुक्तर से पार। सब्सक्राइब करते हैं तो इसको भी देख लेते क्या ओफर करता ये राफ्ट मोटर्स सब्सक्राइब यह फूल फिनिशिंग रेड कलर में और विहाब डियोल टोन यह प्रीमियम दिखने वाला पियावन टच और यह आप देख सकते हो राफ की ब्राइंडिंग राफ की स्ट्रिकरिंग और सो यह वी आर गेडिंग नॉर्मल बल्ब इंडिकेटर तो यह बॉल्स आप देख रहो यह fake balls है और यह है indicators और इस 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 the main headlight of LEDs यह silver balls आप देख सकते हो यह fake है यह जो है यह main LEDs है यह आप है front mudguard और इसकी मैं tire size की बात करूँ तो guys यह है tire size आपको दिखा देतो भी numberings यह है 90 by 100 10 inches है और disc brake आता है इसमें और इसका disc brake की बात करूँ तो 200 mm का disc brake है और suspension आप देख सकत और covers के साथ तो mud में इसका बहुत help रहेगा and then side profile this is the side profile और यहाँ पर है reflectors और foot space इसमें बोलू तो कुछ ज्यादा इस foot space है like मेरा shoe number है like 10 size around so अब देख सकते हो आराम से आ जाएगा like luggage आप ज्यादा carry कर पाऊगे so यहाँ पर carrying space है और टोलोल का charging socket आप देख सकते हैं सकते हो so it's nice carry car पाऊगे अच्छे से यहाँ पर भी अब देख सकते हो यहाँ पर हुक और charging का आपने आपको बता दिया हमेने और इस वेहिकल का particularly charging socket है यह so this is the charging socket आप देख पा रहे होंगे so full on piano touch कितना premium look ले रहे है आप देख सकते हो और यहाँ पर है red और यहाँ पर लिखा हुआ इंडर्स raft stickering में graphics आप देख सकते हो इतना cool लिग रहे है और यहाँ पर side stand double stand और side call नॉर्मली यह वाला भी full on piano touch में है premium look देने के लिए और यहाँ पर suspension देख सकते हो यह भी same tires है tubeless tires है 9500 10 inches है और mudguard उपर आप देख सकते हो यह पीछे का mudguard और एक बार final look देख लो side profile कुछ ऐसे दिखता है and then we will come for seat seat आप मैं दबा रहा हूं कितना cushioning है आपको अंदादा लग रहा होगा तो that's what you are getting और back wrist आप देख सकते हो यह back wrist so with the proper mirroring आप यह premium touch आड करता है और इसे premium touch आड करता है और grab grill तो पीछे के साइट आप देख सकते हो tail lights आप देख सकते हो यह normal bulbs के cost effective so that's what you are getting और side side mudguard back में और side call वही है जो है और यह कुछ ऐसा दिखता है राइट लुक इसका और वही ग्राफिक्स गाइस रिपीट होते है राफ टिंडर्स और seat यह मुझे बहुत पसंदा है because cushioning बहुत है और console की और आते this is how it looks so console को भी मैं एक बार दिखा देता हूं यह आपको यह ब्रेक्स अपर डिपर सो यह पर टुनिंग इंडिकेटर्स हॉन इसको में मैं दिखा देता हूं आपको so this is the console these are the keys of this scooter so मैं इसको चालू भी कर देता हूं so this is how it looks ready का signal है आप है याप स्पीड इस पे गेरिंग गेर्स लाइक स्पीड मोट्स पी यह आपको यह भी दिखा दूंगा यह पर होड़ो आप देख सकते हो so यह पर है लाइट्स so मैं दिखा देता आपको so guys these are the LED lights bright है और यह स्टार्ट बटन so यह स्टार्ट बेसिकली गेर्स शिफ्ट करने के लिए मेंस मोड्स शिफ्ट करने के लिए भी है लाइक यह पर आप त्री देख सकते हो यह पर फोर हो गया 1 2 3 4 so that's what you are getting so guys this is the reverse button पार्किंग और ड्राइव मोड तो यह है थ्रॉटल रिपेर बटन सो इसका काम यह है बेसिकली जब इसका थ्रॉटल खराब हो जाता है इट्स ओल सेंसर तो आपको यह हेल्प कर देगा कि लाइक आप सर्वी सेंटर तक एटलिस जा पाओ और आप सो दाट से गुट डील तो लाइक यह संदो यह वाला फीचर बहुत अच्छे है राइक यह एक स्थीछ कूटर रहते और यह वाले फीचर दे रहे सो देट सेट सब्सक्वार नाइस थेंग स्थेंग इसका में बूड नोपन करके दिखा जेता हो तो क्या सीने करके हैं, so this is the boot, so guys, इसकी मैं बैटरी की बात करो तो guys, यह है 60 watts का बैटरी है, और charging rating है 10 amps, और इसकी मैं charger warranty की बात करो तो, इसका charging का warranty है 1 year, और controller warranty है 1 year, और यह max speed जा सकता है 45 km per hour, third mode पे, मतलब 3 modes पे, और इसके लिए चाहिए, no registration, no helmet, और यह ARAI registration वाला है, so friends, इसमें company दो बैटरी अपने को offer करती है, एक है lead acid वाला, दूसरा है lithium ferrous phosphate वाला, so guys, lead acid की बात करो तो capacity 28 amps है, और range इसका आजाएगा 65 to 75 km, और charging time इसका आजाएगा 6 to 8 hours, और warranty है 1 year, so इसकी pricing हो जाएगा, इस lead acid का, so इसका हो जाएगा 54,000 रुपी, So guys, मैं second battery की बात करो तो lithium ferrous phosphate का battery है आता है, और इसका capacity 24 amps, और range इसका आएगा 65 to 75 km, और charging time आएगा इसका 2 to 3 hours, तो यह बहुत सही है, जल्दी fast charge हो जा रहा है, और warranty है इसका 3 years, तो यह portable वाला है, और जो मैंने lead acid का बात है, वो fixed वाला है, और इसका यह battery के साथ, हम लोग यह bike खरीद रहे तो 74,500 इसका price अपने को पढ़ जाता है, फ्रेंट्स इसकी मैं dimensions की बात करू तो, इसका height है 1830 mm, और width है इसका 580 mm, और seat height आप देख सकतो 740 mm, अपने सक्रेंस के रहें का आपको यह video, इसका यह video आपको यह video, प्लीज दो like, share, comment and subscribe to my youtube channel, इसकी मैं बात करूँ, यह ज़ाइस इसकी मैं बात करूँ, यह सब गूद एलेट्रिकल वेहिकल, तो आप इसको एक बार check out कर सकतो, इसका details और show का details आप देख दूँगा, तो आप वो चेक कर सकते हो और डीविए को पॉन्टाइच कर सकते हो तैंक्यों मुच गाइस वीडियो थांक्यू गाइस वीडियो थांक्यू गाइस वीडियो पीज